और आरसीपी टैक्स लगा करके शराब का अवैध कारोबार हो रहा है यहाँ पे। इसमें दोषी जो हैं, जो सत्ता में लोग बैठे हैं, वो लोग दोषी हैं। आखिर क्यों नहीं आज तक रोक लगा पाए? घर घर शराब बिक रहा है। कहते हैं कि bihar में बाहर है और घर घर शराब का कारोबार है, यही तो हाल है। होम डिलीवरी हो रहा है, आखिर कौन लोग कर रहा है? जिसको किताब देना चाहिए हाथ में, उसको आप शराब थमा दिए। वो बैग में शराब लेके होम डिलीवरी कर रहा है। जिसको किताब से रिश्ता रखना चाहिए था, आज वो शराब का व्यापार कर रहा है।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। bihar में लगातार जहरीली शराब से लोग की मौत हो रही है। आपको बता दें कि वहीं बीजेपी का कहना है कि आप वैसे शराब क्यों पी रहे हैं, आप पी रहे हैं तभी तो मर रहे हैं। हमारे साथ बात करने के लिए हैं राजद के विधायक डॉक्टर mukesh raushan। इसको आप किस रूप में देख रहे हैं?
देखिए, जो लोग ये सवाल उठा रहे हैं आखिर पी कौन रहा है, तो जो लोग पी रहा है ठीक है, वो लोग दोषी है, लेकिन आखिर शराब आ कहाँ से रहा है? कौन लोग ला रहे हैं शराब? bihar में पिछले कई वर्षों से, पिछले पाँच वर्षों से अधिक से शराबबंदी है, उसके बावजूद शराब आ रहा है। और शराब कौन ला रहा है भाई? ये यहाँ पे समझ जाइए कि शराब का अवैध कारोबार हो रहा है, ब्लैक मार्केटिंग जो बोलते हैं उसको किया जा रहा है और आरसीपी टैक्स लगा करके शराब का अवैध कारोबार हो रहा है यहाँ पे। इसमें दोषी जो हैं, जो सत्ता में लोग बैठे हैं, वो लोग दोषी हैं। आखिर क्यों नहीं आज तक रोक लगा पाए? घर घर शराब बिक रहा है। कहते हैं कि bihar में बाहर है और घर घर शराब का कारोबार है, यही तो हाल है। होम डिलीवरी हो रहा है, आखिर कौन लोग कर रहा है? जिसको किताब देना चाहिए हाथ में, उसको आप शराब थमा दिए। वो बैग में शराब लेके होम डिलीवरी कर रहा है। जिसको किताब से रिश्ता रखना चाहिए था, आज वो शराब का व्यापार कर रहा है। क्यों युवा पीढ़ी जो है वो शराब के कारोबार में लगा हुआ है? इसलिए कि यहाँ बेरोज़गारी है। सबसे बड़ा मुद्दा है बेरोज़गारी। बेरोज़गारी अगर कम होगा तो ये सब भी कम हो जाएगा।
बीजेपी कह रही है नीतीश कुमार से कि जहरीली शराब पे आप समीक्षा करें और गुजरात के तर्ज पे है वो काम करें, इस पर क्या कहना चाहेंगे आप?
गुजरात में तो यही होता है कि सब्जी वाले भी लोग भी जो सब्जी बेचते हैं वो लोग सब्जी के अंदर छुपा के शराब का कारोबार करते हैं। तो यही चाहते हैं कि गुजरात मॉडल bihar में आए कि सब्जी वाला भी शराब बेचने लगे। इस तरीके का नहीं चलने वाला है यहाँ। ये bihar है, गुजरात नहीं है।
छठ जैसे महापर्व में भोजपुर में जो है बेरोजगारी का झांकी झांकी की तस्वीर जो थी वो सामने आई है, इसको आप कैसे देख रहे हैं?
देखिए, यहाँ पे रोज़गार की बात नहीं कर रहे हैं ये लोग। पिछले 16 वर्षों से नीतीश कुमार जी कुर्सी कुमार बैठे हुए हैं, कुर्सी पकड़ के, लेकिन युवाओं की रोज़गार की बात हो, एसएससी का एग्ज़ाम नहीं समय पे होता है, शिक्षकों की बहाली नहीं होती है, एएनएम जीएनएम का ट्रेनिंग लेके लोग बैठे हैं, डॉक्टरों की बहाली नहीं हो रही है। तो आखिर किस चीज़ के लिए आप बैठे हैं भाई? जब लोगों को रोज़ी रोज़गार आप नहीं दे सकते हैं तो फिर कैसे सरकार चला रहे हैं? नैतिकता के आधार पे नीतीश कुमार जी को अगर जरा सा भी शर्म है तो इस्तीफा दें। आखिर क्यों ऐसा हो रहा है कि बेरोजगारी का मेला का दृश्य देखा गया छठ पूजा में?
तो आप सुन रहे थे कि क्या कुछ कह रहे थे आरजेडी के विधायक डॉक्टर mukesh raushan। इस खबर बस इतना ही, देखते रहिए News4Nation। अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए और साथ ही साथ News4Nation के Facebook पेज को भी जरूर फॉलो करते रहिए। धन्यवाद।